हालो फ्रेंड्स आपका स्वागत है आपके अपने ही चानल स्टेट टॉक्स में आज हम देखने वाले हैं 1677 फिट में काफी बहतरिन फ्लैट अपार्टमेंट लोकेशन की बात करें गोमतिन अगर एक्सेंशन सेक्टर सेवन ओमेक सारवन के पास ही आपका सिच्वेटेड है अपार्टमेंट को तिस्ता से बहुत ही बहतरिन को आपको स्टार्टिंग देखने को मिल जाता है आगे विए आते हैं तो खुबसूरत आपको ट्राइंग एरिया सामने देखे काफी बड़ी लाइट एन एर के लिए यह देख सकते हैं काफी वाइट एक हाइड भी काफी अच्छी है दोनों डोड़ स्लाइडिंग पर एंखुलते हैं और यहां से आप इस तरह से खूलकर बालकनी में जा सकते हैं और बालकनी का जो लंबाई है वो काफी अच्छी है चोड़ाई उस विंडो लगाई गई है जिसमें कि आपके कुछ विंडोस ऐसे हैं जो खुल भी जाते हैं दोस्तों और सामने आपकी यह किचन का साइज आपको देखिए बहुत ही स्पेशल साइज है किचन का is asper builder यहां पर आपको यह yeah वार किचन करहबा मिलेगा और फॉल सिलिंग मिलेगजी सामने अब किचन में है इस से विंडो लगा रहेगा टाइब तो फ्रेंड्स हमने देखा आपको उपर देख सकते हैं तो ड्राइंग डाइनिंग किचन का पॉशे हमने देखा आगे चलते हैं आगे चीज़ों करते हैं यहां पे फॉर वाश्रम आपको दिखनें को मिलेंगे वाश यहां पर आपको देखी मिल जाता है और इसकी डॉर की हाइट दिखेगा बिल्डर ने यहां पर सबी दरवाजों की हाइट बहुत अच्छी रखी काफी उची उच्छ दरवाजे रखें जो कि काफी अच्छा लुक आ रहे हैं बहुत रॉयल फील हो रहा है इस पर ग्रैंड लग रहा है एक दम और जितनी भी फिटिंग्स हैं आपके वह सभी स्टैंडर्ड काफी अच्छी कॉल्टी के लगाए गये हैं यह आपका पहला बेड्रूम हो जाता है इसका भी आप देखें डौर हैट काफी अच्छा है रूम साइजेस काफी अच्छे हैं और यहां पर प्राइजी काफी अच्छा होने लाँ 3WHK के किस प्राइम लोकेशन पर सामने आप देख सकते हैं प्रॉपर वहाँ पर वेंटिलेशन के लिए बालकिनी है स्लाइडिंग कि आप अपने अपने अकॉर्डिंग खोल सकते हैं बंद कर सकते हैं कुछ इस तरह से यहां पर आपको एक स्पेस मिलेगा अलमीरा का स्पेस रहेगा दोस्तों और इसकी भी हाइट काफी अच्छी दिये बिल्डर ने अलमीरा के स्पेस की और यह रूम साइज आप देख सकते हैं काफी अच्छा रूम साइज है बड़ा रूम साइज है और इस बेडरूम से अटैच वाश्रूम यहां पर आप देख सकते हैं बेडरूम से अटैच वाश्रूम इसकी दोस्तों आप हाइट देखे दरवाजे की बहुत बहुत हाइ गए हैं आगे क्यों चलते हैं हम देखते हैं अंगला बेडरूम यह सेकेंड बेडरूम है सेम इसमें आपको काफी बड़ा साइस का यह बेडरूम है दोस्तों सामने आपकी विंडो है यह स्लाइडिंग डोर जहां से आपकी बालकनी है और मैं आपको दिखाता हूं इस पैडरूम से अट्ष वाश्रोम काफी बड़ा वाश्रों में घरिया यहां आप अपने वाट्रो भी बना सकते हैं दोस्तों और यह रहा आपका मास्टर पैडरूम् से भी चीज लगी वहीं आप देख सकते हैं टाइल्स का चोंबिनेशन ने कलर वह भी काफ़े च्छा चूस किया गया है ट्री बेटरों प्लस एक स्टोरूम लेक्ट वॉष अरिया भी जो की ट्रॉइंग में वह भी आपको दिया गया है साथ में यह अगला थर्ड बैटरूम है धोस्तों आपका यह थोर्ड बैडरू में भी आपकी अटाइच बालकनी है इसमें स्लाइटिंग वाला डोर है यह बीविसी का बालकनी की आप हाइट देख सकते हैं लंबाई भी काफी अच्छी और चड़ाई भी दोस्तों सामने इसमें भी अटाइच वाश्रूम है और वाटरूप के लिए अल नीला का काफी हाइट अच्छी दी गई है आप देख सकते हैं टाइल से हां भी काफी अच्छे लगए हैं दोस्तों वाश्रूम में इसी तरह के वीडियो को देखने के लेशनल को सबसे पहले आप सबस्क्राइब करें लाइक करें और फ्रेंड फैमिली में शेर जरूर करे हैं और एक अच्छा साइज है इसमें 3BH एक आपको 2BH के 3BH के देखने को मिल जाते हैं लोकेशन में आपको फिर से बताता चलू यह है आपका गोंतिन नग एस्टेंशन सेक्टर 7 नियर ओमेक्स आरवन के पास तो कोई क्वेरी आप डिरेक्ट सेल्सिम को कॉल कर सकते हैं थैंक